गोल्ड बॉन्ड्स का सब्सक्रिप्शन खुल चुका है और आप 23 जून तक इन बॉन्ड्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पर आखिर ये बॉन्ड्स हैं क्या और क्या आपको इनमें निवेश करना चाहिए? आइए ये सारे अहम सवालों का जवाब जानते हैं। पहली बात, ये बॉन्ड्स हैं क्या? ये बॉन्ड्स फिजिकली सोना रखने का एक ऑल्टरनेटिव है, एक विकल्प है। तो अक्सर हम सोने में निवेश करते हैं, हम गहने खरीदते हैं या सोने के सिक्के खरीदते हैं, क्योंकि वक्त के साथ सोने के दाम अक्सर बढ़ते हैं, तो हम एक इन्वेस्टमेंट के तौर पर गहने खरीदते हैं। पर गहनों में निवेश करने से हमें मेकिंग चार्जेस देने पड़ते हैं और गहने घर में रखने के साथ चोरी का रिस्क भी होता है। तो इन बॉन्ड्स के जरिए आप सोने की इन्वेस्टमेंट के सारे फायदे पा सकते हैं, आप सेफली सोना रख सकते हैं और उसके दाम बढ़ने का फायदा भी उठा सकते हैं बिना कोई एडिशनल मेकिंग कॉस्ट के या बिना कोई रिस्क के। अब इस बॉन्ड के जरिए आप इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में गोल्ड रख सकते हैं। तो आप एक सर्टिफिकेट फॉर्म में गोल्ड खरीदेंगे, आपको फिजिकल गोल्ड नहीं मिलेगा, पर सारे फायदे वही होंगे। और ये सेफ इन्वेस्टमेंट है क्योंकि ये bonds Reserve Bank of India issue करता है और सरकार इनकी गारंटी लेती है। अब आप कब तक इन बॉन्ड्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं? अभी इस साल के बॉन्ड्स की एप्लीकेशन जून 19 से जून 23 तक खुली है और सेकेंड एप्लीकेशन भी खुलेगी सितंबर में, जब आप 11 से 15 तक अप्लाई कर पाएंगे सितंबर के महीने में, तब आप इन सब्सक्रिप्शंस के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अब इनका प्राइस क्या है और आपको अंत में क्या मिलेगा? इन बॉन्ड्स के जरिए आप एक ग्राम प्योर गोल्ड पांच हजार नौ सौ छब्बीस रुपए के लिए खरीद सकते हैं, जो आजकल के गोल्ड रेट के ही जितना है। अब इस बॉन्ड के आठ साल की मैच्योरिटी के बाद आपको अपने सोने का वो प्राइस मिलेगा जो आठ साल बाद मार्केट में चल रहा होगा। तो अगर अभी आप करीब छह हजार रुपए के लिए एक ग्राम सोना खरीद रहे हैं, अगर ये आठ साल के बाद आठ हजार हो जाता है या दस हजार हो जाता है तो आपको उतना पैसा मिलेगा। पर अगर सोने का दाम घटकर चार या पांच हजार हो, जा, हो जाता है तो आपको लॉस भी हो सकता है। अब इसके साथ एक और एडिशनल फायदा है, आपको सोने के बढ़ते हुए दाम तो मिलेंगे ही, पर साथ में हर साल आपको ढाई प्रतिशत इंटरेस्ट रेट भी मिलेगा जो हर साल आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्टली आता रहेगा। अब फिजिकली गोल्ड रखने से आपको सिर्फ बढ़ते हुए दाम का फायदा मिलता है, पर इस बॉन्ड से आपको ऊपर से ये इंटरेस्ट रेट भी मिलेगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। अब अगला सवाल, क्या इसमें कोई लॉक इन पीरियड है? जी, आपको अपना पैसा आठ साल के लिए इस बॉन्ड में रखना पड़ेगा, लेकिन आरबीआई ने कहा है कि आप पांच साल के बाद भी पैसा निकालना शुरू कर सकते हैं। अगला सवाल, आप कितने पैसे निवेश कर सकते हैं? कम से कम आपको एक ग्राम सोना खरीदना पड़ेगा, यानी आप अपना निवेश पांच हजार नौ सौ छब्बीस रुपए से शुरू कर सकते हैं, पर ज्यादा से ज्यादा आप इसके जरिए चार किलोग्राम सोना ही खरीद सकते हैं। अब अगला अहम सवाल, क्या इन बॉन्ड्स की कमाई पर टैक्स लगेगा?
जो ढाई प्रतिशत इंटरेस्ट रेट आपको हर साल मिलेगा उस पर टैक्स जरूर लगेगा, लेकिन जो प्रॉफिट आप सोने के दाम बढ़ने से कमाएंगे उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। अब एक अहम सवाल, क्या आप इन बॉन्ड्स के लिए अप्लाई तो कर सकते हैं अब जून 19 से 23 तक, पर कैसे अप्लाई कर सकते हैं? बहुत आसान है, आपको बस एक फॉर्म भरना होगा अपने बैंक, पोस्ट ऑफिस या स्टॉक एक्सचेंज के जरिए। आप बीस हजार तक कैश में पेमेंट कर सकते हैं और उसके सिवाय आप चेक, डीडी या डिजिटल ट्रांसफर भी कर सकते हैं। आपको ब्रांच भी जाने की जरूरत नहीं है, आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं बैंक्स की वेबसाइट के जरिए। ऑनलाइन अप्लाई करने में एक और फायदा है क्योंकि आपको हर ग्राम पर पचास रुपए का डिस्काउंट मिलेगा। अब अंतिम सवाल, अगर आप अप्लाई कर देते हैं तो क्या आपको बॉन्ड्स मिलने की गारंटी है? जी बिल्कुल, आरबीआई का कहना है कि भारतीय निवासी या भारतीय रेजिडेंट्स अगर अप्लाई करते हैं और उनके पास वैलिड आईडी है और वो समय पर पेमेंट करते हैं तो वो बिना किसी परेशानी के लिए ये बॉन्ड्स खरीद सकते हैं और अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको अश्योरिटी मिलेगी ये बॉन्ड्स अलॉट होने की।